Hello everyone, welcome to vision JRF. सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, गुड मॉर्निंग एवरीवन। सो क्या हाल चाल सबके, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी स्टडीज भी सबकी अच्छी चल रही होंगी। दोस्तों आज का जो हमारा सेशन रहेगा इसमें हम swayamprabha एंड स्वयं को डिटेल से डिस्कस करेंगे। इनके क्या लेटेस्ट अपडेट है, करंट अफेयर में क्या चल रहा है, थ्योरेटिकल पोर्शन क्या है और जितने भी अभी तक पीवाईक्यूज पिछले तीन चार साल में पूछे गए हैं स्वयं और swayamprabha से, उन सबको आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। तो एज यूजुअल एक बार आप सब लोग अपनी अपनी प्रेजेंट लगवा दीजिए, थम्स अप करके बता दो कि आप सब लोग क्लास में आ चुके हैं और ऑडियो वीडियो भी एक बार आप सब लोग चेक कर लीजिए कि सबका क्लियर है। तो थम्स अप कर दो और जल्दी से बता दो आओ कि आप सब लोग आ चुके हैं क्लास में। चलिए तो शुरू करते हैं। देखिए जी, आ, अभी हम करने वाले हैं swayamprabha और ये जो सेशन है आपका मैराथन सेशन के कंटिन्यूएशन में ही है, क्योंकि मैराथन में हम कंप्लीट टॉपिक्स को नहीं कर पाए थे, तो यहाँ पे हम जो स्वयं है एंड swayamprabha है इसको कवर करेंगे। तो एक बार एज यूजुअल आप सब लोग चेक कर लीजिए, है ना। और यहाँ पर जितने भी आपके लेटेस्ट अपडेट्स हो सकते हैं swayamprabha के, उनको हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से नए चैनल हैं जो आपके ऐड हुए हैं, उनको डिस्कस कर लेंगे और उनको याद भी करेंगे क्लास में। तो स्वयं और swayamprabha को हम आज डिस्कस करने वाले हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। देखो एक तो पहला सवाल तो आपका यहीं से बन जाता है जो अक्सर हम मिक्स कर देते हैं कि जो स्वयं है उसकी टैगलाइन क्या है। तो उसकी टैगलाइन क्या है? शिक्षित भारत और उन्नत भारत। तो एक बार कमेंट करके बताओ मुझे सब लोग कि स्वयं की टैगलाइन क्या है। स्वयं की जो टैगलाइन है वो है शिक्षित भारत और उन्नत भारत। तो ऐसे छोटे-छोटे सवाल कई बार आपसे पूछे जाते हैं जो अक्सर हम मिस कर देते हैं। चलिए जी, तो शुरू करते हैं सेशन को। शुरू करते हैं आज के थॉट ऑफ द डे से, आज के सुंदर विचार से। और आज का थॉट ऑफ द डे है कि संघर्ष प्रगति का आमंत्रण है, जो इसे स्वीकारता है उसका जीवन निखर जाता है। यानी कि अभी अगर आप जितनी मेहनत करोगे दोस्तों, जैसा कि हमेशा मैं बोलता हूं भी हूं कि शांति के समय जितना पसीना बहाया जाता है, युद्ध के समय उतना ही कम खून बहता है। यानी कि ये जो टाइम है दोस्तों, ये आपका शांति काल है और पेपर होगा उस दिन आपका युद्ध है मेन। तो यहां पर आप जितनी मेहनत करोगे ना, जिस दिन आपका डी डे है, जिस दिन आपका पेपर होगा, उस दिन आप इतना, इतना ही रिलैक्स महसूस करोगे, उतना ही कॉन्फिडेंस महसूस करोगे। तो संघर्ष है, उससे कभी डरना मत, उसका आमंत्रण है वो आप हमेशा स्वीकार करना, क्योंकि संघर्ष है वो आपकी सफलता है, उसकी सीढ़ी है, है ना। बिना संघर्ष तो सफलता देखो मिलती नहीं है। चलिए जी, शुरू करते हैं, बात कर लेते हैं jrf अड्डा ऐप के बारे में। अगर आपने अभी तक भी jrf अड्डा ऐप को इंस्टॉल नहीं किया तो jrf अड्डा ऐप को इंस्टॉल कीजिए, क्योंकि ये है आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन, जहां पे आपको ugc net और सीएसआईआर एग्जाम्स की प्रिपरेशन करवाई जाती है। Telegram चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप कैप्सूल कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं लास्ट के मोमेंट पर रिवीजन के लिए। पेपर वन और पेपर टू दोनों का कैप्सूल कोर्स है जो आपके लिए चल रहा है। साथ में टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेगी, पेपर वन प्लस पेपर टू की thirty one full length mock test है जो आपको मिलेंगे। और सेट की अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं नेट के बाद में, तो सेट के लिए भी दोस्तों टेस्ट सीरीज है जो आ चुकी है। अभी सेट के नोटिफिकेशन भी आपके आने वाले हैं कुछ स्टेट्स के, तो उसकी भी तैयारी आप कर सकते हैं। चलो अब देखिए, यहां पर आपका जो टॉपिक है आपका कि ये जो स्वयं है एंड swayamprabha है, ये किस टॉपिक से आते हैं आपको। तो एक तो देखो आपका ये non conventional learning programs in India है, इससे आपका आता है ऑनलाइन एजुकेशन, ठीक है। इसमें आपका क्या आता है, ऑनलाइन एजुकेशन, और इस ऑनलाइन एजुकेशन का ही पार्ट है आपका स्वयं और swayamprabha. तो टॉपिक ऑफ द डे है आज का। आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं नॉन कन्वेंशनल एजुकेशन, यानी कि गैर पारंपरिक शिक्षा व्यवस्था जो भारत में है, नॉन कन्वेंशनल एजुकेशन। और नॉन कन्वेंशनल एजुकेशन में दो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके बनते हैं जो कि आपके टीचिंग एप्टीट्यूड के भी कॉमन टॉपिक है, टीचिंग एप्टीट्यूड में भी आपसे पूछे जाते हैं, है ना। एक तो देखो स्वयं और एक है आपका swayamprabha. तो स्वयं और swayamprabha को आज हम पढ़ने वाले हैं। चलिए तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं हम स्वयं की। सबसे पहले समझेंगे कि ये स्वयं क्या है। देखिए जी, ये जो स्वयं है ये आपका क्या है, मूक है। अभी मूक क्या होता है दोस्तों? मूक का मतलब होता है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स, ठीक है, massive open online course, massive open online courses. स्वयं क्या है आपका, एक मूक है, है ना। और मूक क्या होता है, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज, जिसमें हम आ, घर बैठे, है ना, देश के हर एक कोने में, वर्ल्ड के हर एक कोने में बैठे स्टूडेंट को क्या कर सकते हैं, शिक्षा पहुंचा सकते हैं। तो सिंपल सा इसका समझते हैं हम बात कि स्वयं जो है दोस्तों, इसका पूरा नाम जो है दोस्तों वो क्या है आपका, study webs of active learning for young aspiring mind. अब ये जो सवाल है आपका फुल फॉर्म वाला सवाल है, ये कई बार आपका रिपीट हो चुका है, ये आपका पीवाईक्यू है। लगता बड़ा सिंपल सा है, लेकिन एग्जाम में हम क्या करते हैं, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। आपको चार ऑप्शन बिल्कुल सेम सेम से देता है और वहीं पे हम मात खा जाते हैं और इस क्वेश्चन को भी गलत कर देते हैं दोस्तों। तो स्वयं जो है दोस्तों ये एक मूक प्लेटफॉर्म है और इसका पूरा नाम है study webs of active learning for young aspiring mind. अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। देखिए, एक स्वदेशी विकसित सूचना प्रौद्योगिकी मंच है जो कि भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया है। कई बार हम कंफ्यूज कर जाएंगे कि क्या ये किसी विदेशी कंपनी के द्वारा बनाया गया है, तो नहीं, ये जो स्वयं है दोस्तों ये भारत का स्वदेशी है, इंडियन इंडिजीनियस है दोस्तों। और ये किसके द्वारा बनाया गया है दोस्तों, ये जो आपका बनाया गया है ये यूजीसी, एआईसीटी और माइक्रोसॉफ्ट ने मिलकर इसको बनाया है। यूजीसी, एआईसीटी और माइक्रोसॉफ्ट ने मिलकर इसको बनाया है। तो ये भी चीज आपको याद रखना। तो क्या है ये आपका स्वदेशी है। और इसके अंदर दोस्तों दुनिया का कोई भी व्यक्ति इस मंच पर क्या कर सकता है, रजिस्टर कर सकता है। अब यहां से भी एक सवाल बनता है, क्या सिर्फ इंडियन ही इसमें रजिस्टर कर सकते हैं स्वयं पे? तो नहीं, किसी भी देश का नागरिक स्वयं पे आके पढ़ सकता है। तो देखिए जी, डेवलप, ये जो डेवलप किया गया है ये इंडिया के द्वारा किया गया है, डेवलप बाय इंडियन गवर्नमेंट, एक चीज याद रखनी है। और इंडियन गवर्नमेंट में भी किसके द्वारा, यूजीसी, एआईसीटी प्लस माइक्रोसॉफ्ट, इसने मिलकर इसको क्या किया है, डेवलप किया है दोस्तों। लेकिन इसमें कोई भी व्यक्ति रजिस्टर कर सकता है, दुनिया का कोई भी व्यक्ति इसमें रजिस्टर कर सकता है, ठीक है, इतनी बात हमें याद रखनी है। अब इसमें जो स्वयं है दोस्तों, इसमें पढ़ाई कहां से कहां तक होती है, इसमें जो पढ़ाई होगी आपका वो आपकी नौ से लेके और पीजी तक के, नाइन से लेके पीजी तक के कोर्सेज हैं जो आपको मिलेंगे, जिसमें सौ से अधिक विषयों में ऑनलाइन कक्षाएं हैं जो आपकी संचालित होती हैं दोस्तों। और ये जो ऑनलाइन कक्षाएं जो चलती हैं आपकी, इसके चार क्या है, चार क्या है इसके चतुष्क है। चतुष्क का मतलब क्या होता है दोस्तों, इसके चार क्वाड्रेंट हैं। तो स्वयं के चार क्वाड्रेंट से भी कई बार आपका सवाल पूछा गया है, है ना, कि फोर क्वाड्रेंट ऑफ स्वयं। तो स्वयं के चार क्वाड्रेंट कौन कौन से हैं, बहुत सिंपल भाषा में इसको समझते हैं, ठीक है। देखिए स्वयं जो है इसके चार क्वाड्रेंट कौन कौन से हैं।
स्वयं है इसके क्या है, चार क्वाड्रेंट है आपके। क्वाड्रेंट कौन कौन से हैं? एक तो देखो सबसे पहले क्या किया जाएगा, हमें सबसे पहले आपको पढ़ाया जाएगा। मैं आपको सबसे पहले पढ़ाता हूं और जैसे ही क्लास चलती है तब एक जोर से एक नारा लगाते हैं स्टूडेंट की, सर पीडीएफ चाहिए, है ना, पीडीएफ वाले दीवाने। तो दूसरा जो क्वाड्रेंट है वो है आपका पीडीएफ यानी कि स्टडी मटेरियल। दूसरा क्या है आपका स्टडी मटेरियल। अब जब स्टडी मटेरियल भी मिल गया, पहले तो आपने क्लास ले ली, क्लास लेने के बाद में आपको पीडीएफ मिल गया यानी स्टडी मटेरियल मिल गया। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होगा कि सर अब हमारा टेस्ट ले लीजिए आप, है ना, हमने वीडियो भी देख लिया, हमने पीडीएफ से भी पढ़ लिया, अब आप हमारा क्लास सॉरी अब हमारा आप क्या ले लीजिए, क्लास टेस्ट ले लीजिए। तो अब होगी दोस्तों आपकी यहां पे क्विज। तो तीसरा जो क्वाड्रेंट है वो क्या है आपका क्विज। और चौथा क्वाड्रेंट क्या है कि सर आप तो क्विज भी कर ली, अब थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है, कि हमारी क्या परफॉर्मेंस रही। तो अब यहां पे होगा आपका ऑनलाइन डिस्कशन। क्या होगा आपका ऑनलाइन डिस्कशन। आया समझ में? आपसे कोई पूछे कि भाई स्वयं के चार क्वाड्रेंट के नाम बताओ, तो स्वयं का चार क्वाड्रेंट, पहला देखो हम देखेंगे वीडियो, पहले तो सर की क्लास देख लेंगे। सर की क्लास जैसे ही देखेंगे दोस्तों, फिर हम पीडीएफ चाहिए हमें तो, है ना, बाकी दो मत दो, पीडीएफ दे दो, ठीक है। पीडीएफ देने के बाद सर हमारा टेस्ट ले लीजिए, क्विज ले लीजिए, और क्विज के बाद में हमारा क्या होगा दोस्तों, आपका ऑनलाइन डिस्कशन, ठीक है, क्विज एंड टेस्ट। सिंपल, सबको आ गया नाउ। अब जो हिंदी मीडियम है उनको थोड़ा सा दिक्कत हो रहा होगा, मैं आपको बता देता हूं, टेंशन मत लो, हिंदी में भी है आपके लिए। तो पहला जो आपका क्वाड्रेंट है वो है वीडियो लेक्चर। दूसरा जो है दोस्तों विशेष रूप से तैयार की गई जिसमें प्रिंट अथवा डाउनलोड किया जा सकता है, इसको याद रखना, प्रिंटेबल भी है और इसको डाउनलोड भी किया जा सकता है। तीसरा है दोस्तों परीक्षण टेस्ट और आपके क्विज। और चौथा है दोस्तों ऑनलाइन चर्चा की सुविधा, जिसमें शंकाओं को क्या किया जा सकता है, दूर किया जा सकता है। तो ये है आपके चार क्वाड्रेंट। अब और आगे चलते हैं कि और क्या क्या आपको इसमें ध्यान में रखना है। अब देखो इसकी जो लॉन्च किया गया था दोस्तों, ये 2017 में लॉन्च हुआ था, 9 जुलाई 2017 को लॉन्च हुआ था। और लॉन्च किसके द्वारा किया गया था, प्रणब मुखर्जी के द्वारा।
प्रणब मुखर्जी उस टाइम पे हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे, जिनके द्वारा आपका ये लॉन्च किया गया था। ठीक है, किस किस के द्वारा? देखो, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा, एआईसीटी के द्वारा और आपका माइक्रोसॉफ्ट की हेल्प से इसको क्या किया गया था, तैयार किया गया था। तो All India Council for Technical Education, Microsoft and Ministry of Education ने मिलकर इसको लॉन्च किया है। ठीक है, इतनी बात सबको समझ में आई। अब थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं दोस्तों। अब इसी का एक आ, भाई मान सकते हो या बहन मान सकते हो, ठीक है, वो है आपका प्रभा। प्रभा तो बहन ही हुई, ठीक है। तो स्वयं की एक बहन और है जिसको बोलते हैं swayamprabha. अभी जो swayamprabha है दोस्तों, ये क्या है? ये एक ग्रुप ऑफ डीटीएच चैनल है जो 40 चैनल का क्या है आपका ग्रुप है, है ना, डीटीएच डायरेक्ट टू होम, ठीक है, जहां पे हाई क्वालिटी एजुकेशनल जो प्रोग्राम्स हैं उनको क्या किया जाता है, टेलीकास्ट किया जाता है 24/7, ठीक है। और कौन सी सैटेलाइट है जिसकी मदद से किया जाता है? जी सेट 15 सैटेलाइट से किया जाता है दोस्तों, है ना। और minimum new content is telecasted for a minimum of 4 hour and other content is repeated daily more than 5 times, ठीक है जी। तो स्टूडेंट अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से कभी भी उसको देख सकते हैं। अब देखिए, ठीक है, तो ये चीज आपको समझ में आई कि swayamprabha क्या है। ये 40 डीटीएच जो चैनल है उनका एक समूह है जो उच्च गुणवत्ता वाले शैक्षणिक कार्यक्रमों का क्या करता है, प्रसारण करता है। और किस उपग्रह की मदद से करता है दोस्तों? ये जी सेट 15 उपग्रह की मदद से इसको क्या करता है, टेलीकास्ट करता है, है ना। 24/7 बेसिस पे ये आपके कार्यक्रम चलते हैं। हर 4 घंटे में नई सामग्री है जो प्रसारित की जाती है, जिसको 5 बार दोहराया जाता है। तो स्टूडेंट कभी भी अपनी कन्वीनियंस कन्वीनियंस के हिसाब से इन कोर्सेज को देख सकता है। तो इसको हमें याद रखना है, ठीक है। जो ये चीज हमें याद रखनी है। अब और कोई इंपॉर्टेंट अपडेट है जो इसमें आई है, उस सबको हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपका ये जो डीटीएच चैनल है दोस्तों, ये अपलिंक कहां से किए जाते हैं, लिंक कहां से किए जाते हैं, यानी कि जो 40 डीटीएच चैनल आपने पढ़ रहे पढ़ रहे हैं, ये अपलिंक कहां से किए जाते हैं, तो ये बीसेक गांधीनगर से किए जाते हैं दोस्तों। अब ये क्या है दोस्तों, ये है Bhaskaracharya Institute of Space Application and Geo Informatics, है ना। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा ये क्या किए जाते हैं, अपलिंक किए जाते हैं। अब एक सवाल आता है कि सर ये जो कंटेंट है इसमें जो हमें पढ़ाया जाता है ये तैयार कौन करता है, तो इसका जो कंटेंट है, इसका जो कंटेंट तैयार करने वाले हैं वो एक तो एनसीईआरटी है, है ना, इग्नू है, आईआईटीज है, एनपीटीईएल है, सीईसी है, नियोस है और यूजीसी है। ये क्या करते हैं, स्वयं का कंटेंट तैयार करते हैं, ठीक है, स्वयं का क्या करते हैं, कंटेंट तैयार करते हैं, इसको याद रखना। और इसका जो वेब पोर्टल है, swayamprabha का जो वेब पोर्टल है दोस्तों, ये किसके द्वारा मेंटेन किया जाता है, ये इन्फ्लिबीनेट के द्वारा मेंटेन किया जाता है। अब इन्फ्लिबीनेट क्या है दोस्तों, ये एक इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर है, इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर है दोस्तों। इन्फ्लिबीनेट का मतलब क्या होता है, इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क, ठीक है, इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क। इतनी बात सबको समझ में आई, ठीक है ना। ये हो गया आपका, हिंदी में भी देख लीजिए जो हिंदी मीडियम वाले हैं, बिल्कुल भी टेंशन मत करो, हिंदी में भी है सब। डीटीएच बीआईएसजी गांधीनगर से अपलिंक किए जाएंगे, है ना, एनसीईआरटी, इग्नू आईटी, एनपीटीईएल, सीईसी, है ना, नियोस, ये सब इसको क्या करते हैं, चैनल पर सामग्री प्रवाहित करते हैं। वेब पोर्टल है वो इन्फ्लिबीनेट द्वारा संचालित किया जाता है, है ना, तो इसको हमें याद रखना है, ठीक है। Bhaskaracharya institute of technology and space application पता लग गया। इन्फ्लिबीनेट का मतलब क्या होता है, इंफॉर्मेशन एंड लाइब्रेरी नेटवर्क। ये क्या है, एक इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर है जिसका हेडक्वार्टर गांधीनगर में है। चलिए, है ना, देखिए एक चीज और यहां पे आपको पता होनी चाहिए, कई बार स्टूडेंट यहां भी कंफ्यूज कर जाते हैं, क्या सर इसके कोई पैसे लगते हैं? तो इसका कोई भी पैसा आपसे नहीं लगता है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों। तो किसी, ये सभी पाठ्यक्रम इंटरेक्टिव हैं, देश के सर्वश्रेष्ठ शिक्षकों द्वारा इन पाठ्यक्रमों को तैयार किया जाता है और किसी भी शिक्षा के लिए निःशुल्क उपलब्ध करवाया जाता है। मतलब सबके सब क्या है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पे कोई आपसे पैसा नहीं लेता है दोस्तों, है ना। इन पाठ्यक्रमों को तैयार करने में देश भर से हजार से अधिक विशेष रूप से चुने हुए शिक्षकों और को ने भाग लिया है, यानी हजार से ज्यादा टीचर्स हैं जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है इस कंटेंट को तैयार करने के लिए। तो फ्री ऑफ कॉस्ट है आपका ये, ठीक है। चलिए, चार क्वाड्रेंट हमने देख लिए हैं, ओके।
और अच्छा, अगर आपसे कोई पूछे कि ये जो swayamprabha है, आप इसमें आपको कौन-कौन से स्ट्रीम के कोर्सेज हैं जो मिलेंगे, तो इसमें आप देखेंगे दोस्तों तो इसमें आपको higher education के भी कोर्सेज मिलेंगे, चैनल्स मिलेंगे, आपको स्कूल एजुकेशन के भी चैनल्स मिलेंगे और इसमें आपके करिकुलम बेस्ड कोर्सेज भी मिलेंगे। ठीक है, अभी हम स्वयं का वेब पोर्टल है उसको भी विजिट करेंगे, उसको भी देखते हैं। अब देखो, अब हम पढ़ते हैं लेटेस्ट अपडेट क्या-क्या है इसमें। जो swayamprabha है दोस्तों, इसमें आपकी लेटेस्ट वाले अपडेट क्या-क्या है उनको देख लेते हैं। अपडेट्स क्या-क्या हुए हैं, लेटेस्ट अपडेट। तो लेटेस्ट अपडेट की बात करूं दोस्तों तो लेटेस्ट अपडेट ये हुए हैं आपके। देखो पहले इसमें क्या हुआ करता था आपके, जैसे हम बात करें 32 चैनल हुआ करते थे पहले इसमें जब आप बच्चे थे। फिर आप थोड़े बड़े हुए तो इसमें चैनल हुए 34, और फिर चैनल इन्होंने किए 80, और फिर इन्होंने सोचा कि थोड़े ज्यादा हो गए तो इन्होंने फिर 40 कर दिया। तो करंटली इसके 40 चैनल है, ना 32 है, ना 34 है, ना 80 है और ना, और अभी आपके क्या है 40 है। तो ऑप्शन में आपको इस तरह से ही देगा, तो आप कंफ्यूज मत करना वहां पे। अभी जो चैनल है वो कितने हैं, 40। अब लेटेस्ट अपडेट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये स्वयं की वेबसाइट का लेटेस्ट अपडेट है और यहाँ पे दिया गया है कि Swayam Prabha is a group of is a group of 40 DTH channel. ठीक है, is a group of 40 DTH channel. अभी 40 कौन-कौन से हैं इसके नाम हमें याद रखने हैं दोस्तों, क्योंकि यहां से आपका एक सवाल पूछा जाएगा, है ना। पिछली परीक्षाओं में यहां से सवाल पूछे गए हैं, मैं आपको दिखाऊंगा भी कि कैसा सवाल आपसे पूछा गया है, फिर आपको अच्छे से क्लियर होगी उसमें। अब यहां पे आप देखिए जी, ये है स्वयं का क्या है, ऑफिशियल वेबसाइट है स्वयं की। ठीक है, मैंने ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन किया है और यहां पे आप देखेंगे तो तीन चीज आपको दिख रही है, दिख रही है सबको तीन चीजें। देखो, एक तो है higher education, Swayam Prabha higher education, एक है ई विद्या स्कूल एजुकेशन, एक है साथी कॉम्पिटिटिव एग्जाम। तो यहां पे आप बहुत अच्छे से इसको देख लीजिए क्योंकि ये लेटेस्ट वाला अपडेट है। यहां पे अगर swayamprabha है तो swayamprabha पे आपको higher education से रिलेटेड चैनल मिलेंगे। कितने? 40 चैनल। कितने चैनल? 40 चैनल swayamprabha से रिलेटेड। और यहां पर आप देखेंगे ई विद्या, ई विद्या पे आपको मिलेंगे स्कूल एजुकेशन से रिलेटेड। और ये है साथी पोर्टल, और साथी पे आपको मिलेंगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने से रिलेटेड लेक्चर्स। तो आप सब लोग मुझे एक बार कमेंट करके बताओ एवरीवन, ठीक है, swayamprabha पे आपको स्कूल एजुकेशन से मिलेंगे, ई विद्या पर आपको स्कूल एजुकेशन से रिलेटेड मिलेंगे, swayamprabha पर हायर एजुकेशन, ई विद्या पर स्कूल एजुकेशन, और मुझे साथी पोर्टल पर कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड क्या मिलेंगे, चैनल्स मिलेंगे। अब सबसे पहले देख लेते हैं हम अपना हायर एजुकेशन का। तो हायर एजुकेशन पे क्लिक करते हैं और हायर एजुकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपके चैनल्स आ जाएंगे। अब ये चैनल्स देखें आप सब लोग, देखो यहां से आपका चैनल नंबर वन दिख रहा है, वागीश, है ना। और नीचे जाते जाएंगे आप तो आपको ये देखिए यहां पर आते जाओ आते जाओ आते जाओ, नीचे आएंगे तो यहां पे देखेंगे तो आपको ये 40 चैनल्स हैं, इनका एक लिस्ट आपको मिल जाएगा। सबसे लास्ट वाला चैनल है चैनल नंबर 14 और इसका नाम है व्यास। और व्यास चैनल किससे रिलेटेड है? यूजीसी से रिलेटेड है। व्यास चैनल किससे रिलेटेड है? यूजीसी से रिलेटेड है। अब देखो एक एक करके इन चैनलों को देख लेते हैं। देखिए, अच्छा आपको एक क्वेश्चन करवाऊं, क्वेश्चन से आपको अच्छे से समझ में आएगा कि किस तरह का सवाल आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। अब आप देखना, मैं आपसे क्वेश्चन करवाता हूं, क्वेश्चन से आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी चीजें कि किस तरह से आपके सवाल हैं जो पूछे जाएंगे। देखो ये है आपका पीवाईक्यू, ठीक है। ये क्या है आपका पीवाईक्यू है, यूजीसी nta का, nta का पीवाईक्यू है। और सवाल ऐसा पूछा गया था आपसे, इसको पढ़ो और फिर हम उस पर चलेंगे दोबारा से, है ना। ये है swayamprabha के चैनल नेम और ये है नेम ऑफ द चैनल, ठीक है। आपको दिख रहा है सबको, ये दिख रहा है सबको swayamprabha चैनल संख्या और चैनल का नाम। तो संस्कृति, प्रबोध, सारस्वत और Vagish, channel number one, channel number two, channel number three and channel number four. आपको क्या करना है, इनको क्या करना है, मैच करना है। तो भाई करके बताओ मैच, आप सब लोग इसको मैच करके बताओ क्या होगा इसका सही आंसर। सब लोग क्या होगा सही आंसर? देखो ये तो सबने रट्टा मार रखा है, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ने रट्टे मार रखे हैं तो सही हो जाएगा। लेकिन यहां पे अगर आपको चैनल के नाम चेंज कर दिए जाएं, पांच छह सात आठ पूछ ले जाएं, तो पांच छह सात आठ कौन से चैनल होंगे वो भी आपको पता होना चाहिए, है ना। अब देखो इसके आंसर पर बाद में आएंगे, पहले हम अपने उस पोर्टल पे चलते हैं। तो याद रखना चार नाम कौन कौन से हैं, संस्कृति, प्रबोध, सारस्वत और वागीश, ठीक है। अब देखो आप, ये क्या है आपका वागीश, चैनल नंबर वन क्या है आपका वागीश, दिख रहा है सबको? ये देखो चैनल नंबर वन क्या है, वागीश, चैनल नंबर वन। और ये है आपका चैनल नंबर टू संस्कृति, जिसमें हिस्ट्री, कल्चर एंड फिलोसफी से रिलेटेड आपको चीजें मिलेंगी। ये है चैनल नंबर थ्री प्रबोध, ठीक है, इसमें social science and behavioural science से चीजें मिलेंगी, ठीक है।
फिर आप देखिए ये है चैनल नंबर फोर्थ सारस्वत, जिसमें एजुकेशन एंड होम साइंस से रिलेटेड चीजें मिलेंगी, ठीक है। ये है चैनल नंबर फाइव, ये है प्रबंधन, जिसमें आपका information communication and management studies से रिलेटेड मिलेंगी। और ये है चैनल नंबर सिक्स विधिक। विधिक का मतलब क्या होता है? लॉ एंड लीगल स्टडीज से रिलेटेड आपको चीजें मिलेंगी। थोड़ा और नीचे आते हैं, ठीक है। देखो कौटिल्य, कौटिल्य का अर्थशास्त्र पढ़ा है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र हम सबने पढ़ा है। तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र में आपको किससे रिलेटेड? इकोनॉमिक्स एंड कॉमर्स से रिलेटेड, ठीक है। चैनल नंबर एट आर्यभट्ट। आर्यभट्ट जी किससे रिलेटेड थे? उन्होंने अर्थ के बारे में बताया, फिजिक्स के बारे में बताया, तो physical and earth science chapter number channel number eight Aryabhata, है ना। देखो सवाल ऐसे ही आएंगे, आर्यभट्ट चैनल है वो कौन सा चैनल है? तो आर्यभट्ट चैनल है चैनल नंबर आठ। कौटिल्य चैनल है वो कौन सा चैनल है? चैनल नंबर सेवन, जिसमें इकोनॉमिक्स एंड कॉमर्स से रिलेटेड। आर्यभट्ट चैनल नंबर आठ, फिजिकल एंड अर्थ साइंस। फिर हम चलते हैं चैनल नंबर नाइन स्पंदन। स्पंदन किससे रिलेटेड है आपका? लाइफ साइंस से रिलेटेड है स्पंदन, ठीक है। फिर आप थोड़ा नीचे चले, फिर आपका दोस्तों दक्ष। दक्ष किसमें दक्ष होना है? अप्लाइड साइंस में दक्ष होना है, है ना। आप एक काम कीजिए, मेरे साथ साथ में इनको लिखते जाओ। आप जितने भी स्टूडेंट हैं, अभी देखो ढाई सौ के समथिंग स्टूडेंट अपने पास में, मुझे ईच एंड एवरी स्टूडेंट का कमेंट चाहिए, और ये मेरे लिए नहीं है आपके लिए, क्योंकि लिखोगे तो याद होगा, है ना। इस क्लास का टाइटल ही ये है कि क्लास में ही याद करने हैं, इतना टाइम आपके पास में नहीं है यार कि आप घर जाके इसको दोबारा से देखोगे। देखोगे क्या? दो घंटे की क्लास कौन देखेगा दोबारा से, है ना। तो आप सब लोग इसको अभी याद करते जाओ, मेरे साथ साथ में कमेंट करते जाओ तो आपको याद हो जाएगा। हिंदी के लिए भी है यार, हिंदी इंग्लिश दोनों में है आपके, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में। तो देखो चैनल नंबर नाइन दक्ष, दक्ष किससे रिलेटेड है? अप्लाइड साइंस से रिलेटेड है दोस्तों। चैनल नंबर इलेवन किससे रिलेटेड है? ये है आपका इग्नू, है ना, इग्नू का चैनल है आपका, है ना, चैनल नंबर ग्यारह इग्नू, है ना, इसमें social science and humanities. Channel number बारह भी आपका इग्नू का है, जिसमें बेसिक एंड अप्लाइड साइंस, है ना। फिर चैनल नंबर आपका जो थर्टीन है, है ना, ये भी आपका क्या है, इग्नू का ही है, और इसमें आपका प्रोफेशनल एजुकेशन से रिलेटेड। चैनल नंबर चौदह है स्टेट एंड ओपन यूनिवर्सिटीज ज्ञान दर्शन, ठीक है, चैनल नंबर फोर्टीन। और चैनल नंबर फिफ्टीन जो है दोस्तों वो है आपका capacity building and teacher education, ठीक है। चैनल नंबर सिक्सटीन है, ये है skill education and vocational. Channel number seventeen है, ये आईआईटी बॉम्बे का चैनल है दोस्तों, याद रखना आईआईटी बॉम्बे का चैनल है, जिसमें बायोटेक्नोलॉजी एंड बायोकेमिकल इंजीनियरिंग के के लिए आपको बताए मिलेंगे कोर्सेज। चैनल नंबर एटीन है, ये आईआईटी बॉम्बे का है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग।
फिर आपका चैनल नंबर 19 है, ये भी आईआईटी बॉम्बे का है और इसमें आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के बारे में कोर्सेज हैं जो मिलेंगे। फिर आप देखेंगे चैनल नंबर 20, ये आईआईटी बॉम्बे का है जो कि फिजिक्स का चैनल है। फिर चैनल नंबर 21 आईआईटी दिल्ली का है, टेक्सटाइल एंड इंजीनियरिंग का है। फिर चैनल नंबर 22 ये आईआईटी दिल्ली का है, आईआईटी पेल। याद रखना ये क्लास ट्वेल्थ वालों को आईआईटी वगैरह की तैयारी करवाने के लिए आपका चैनल आता है आईआईटी पेल, है ना। अब पीएएल की फुल फॉर्म मुझे कौन बताएगा, क्योंकि ये सवाल आपसे पूछा गया है, ठीक है। पीएएल 23 जो चैनल है दोस्तों ये आईआईटी गांधीनगर का है, इसमें सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड कोर्सेज आपको मिलेंगे। आईआईटी चैनल नंबर 24 आईआईटी कानपुर का है, जिसमें एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग से रिलेटेड कोर्सेज। फिर आपका है channel number 25 IIT Kanpur humanities and social science से रिलेटेड। फिर चैनल नंबर 26 आईआईटी कानपुर का ही है, जिसमें management, law, economics and business analytics, communication, cooperative management से रिलेटेड आपको कोर्सेज मिलेंगे। Channel number 27 IIT Kanpur mechanical engineering, engineering design, manufacturing, engineering and technology and allied subjects से रिलेटेड आपको कोर्स मिलेंगे। फिर है आपका चैनल नंबर 28 आईआईटी कानपुर का है, इसमें visual communication, graphic design and media technology. फिर चैनल नंबर 29 है आईआईटी खड़गपुर है, आर्किटेक्चर एंड इंटीरियर डिजाइनिंग। फिर चैनल नंबर 30 है आपका IIT Kharagpur computer science and engineering, ठीक है। फिर चैनल नंबर 31, 31 किससे रिलेटेड है, आईआईटी मद्रास से रिलेटेड है और इसमें आपको क्या मिलते हैं, बिल्कुल सही है, personalise adaptive learning, phase alternate line, phase alternate line नहीं, ठीक है, अडेप्टिव लर्निंग वाला है ये, है ना, अडेप्टिव लर्निंग वाला। नाउ आईआईटी 31, 31 है आईआईटी मद्रास का, instrumentation control and biomedical and engineering. 32 है आपका आईआईटी मद्रास, ठीक है, bridge courses and impact science. 33 भी आईआईटी मद्रास का ही है, केमिकल इंजीनियरिंग से एंड नैनो टेक्नोलॉजी। और 34 है आईआईटी मद्रास का मेंटल साइंस हेल्थ साइंस। 35 जो चैनल है वो है आपका आईआईटी मद्रास का, 36 भी आईआईटी मद्रास का है और 37 है आईआईटी तिरुपति का है, 38 भी आईआईटी तिरुपति का, 39 है यूओएच यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद का है, performing arts, Indian classical music and dances का है। और लास्ट वाला आपको याद रखना है जरूर से जरूर, व्यास। व्यास किसका है दोस्तों, ये है आपका यूजीसी का। तो आपसे कोई पूछे कि व्यास जो चैनल है वो किसका है, तो वो है अब यूजीसी का।
अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो घबरा चुके हैं बिल्कुल कि इतने चैनल कैसे याद होंगे। तो भाई इतने चैनल आपको याद करने का जरूरत है ही नहीं, ठीक है, इसलिए मैंने फास्ट फास्ट करवाए हैं। अब यहां पे आप देखेंगे कि घबराने की बिल्कुल नहीं है, सारे चैनल आपको याद नहीं करने हैं, ठीक है, सारे चैनल आपको याद नहीं करने हैं। स्टार्टिंग के 10 हैं वो आपको याद करने हैं, ठीक है, नहीं करने हैं, सारे चैनल आपको याद नहीं करने हैं, यूटिलिटी नहीं है उस चीज की। तो स्टार्टिंग के 10 याद करना है। देखो मैं आपको रटवा देता हूं, स्टार्टिंग के 10, सिर्फ 10। वागीश पहला चैनल, ठीक है, लैंग्वेज एंड लिटरेचर का। दूसरा चैनल है संस्कृति, हिस्ट्री कल्चर। तीसरा चैनल है Prabodh, social science and behaviour. चौथा चैनल है Saraswat, education and home science. पांचवा चैनल है प्रबंधन। छठा है आपका विदिक। सातवां है दोस्तों कौटिल्य। आठवां है आर्यभट्ट। नौवां है स्पंदन, ठीक है, और दसवां है आपका दक्ष। बस 10 तक याद करने, क्योंकि बाद में तो देखो ये इंस्टीट्यूट के चैनल हैं आपके सब, तो दक्ष तक आप याद रख लीजिए, ठीक है, बस सिंपल 10 तक याद रख लेंगे, बाकी नहीं रखने। क्लियर एवरीवन, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जी, अब देखो, देखो 27 से 30 वाले आईआईटीज के हैं, तो इतना डीप में आपसे पूछेगा नहीं, बस एक बार देख लिया आपको याद रहेगा थोड़ा थोड़ा। लेकिन रटना कौन सा है, स्टार्टिंग के 10, क्योंकि सवाल आपसे यही पूछा गया है, है ना। देखो पहला है वागीश, दूसरा संस्कृति, तीसरा प्रबोध, प्रबोध और चौथा है सारस्वत, पांचवा है प्रबंधन, छठा है विदिक, और सातवां है कौटिल्य, आठवां है आर्यभट्ट, नौवां है स्पंदन और दसवां है दक्ष। और चालीसवां चैनल कौन सा है, व्यास। फोर्टीवा चैनल कौन सा है, व्यास। सिंपल। अब देखो यहां से दो तीन चीजें आपके लिए और इंपॉर्टेंट है। आप जाएंगे होम पेज पे, और होम पेज पे जाएंगे तो आपको ई विद्या भी दिया गया है। तो ई विद्या किसके लिए है? ई विद्या है दोस्तों आपका स्कूल एजुकेशन से रिलेटेड। लेकिन इसके चैनल को याद करने की आप कोशिश भी मत करना, क्योंकि बहुत सारे चैनल हैं इसमें, बहुत सारे चैनल हैं, याद होंगे नहीं। ई विद्या आपको नहीं आएगा, ठीक है, इसके चैनल नहीं पूछे जाएंगे। फिर आप यहाँ पे होम पे आएंगे तो आपको दिखेगा साथी, है ना। तो साथी में क्या है, अभी अपडेशन चल रहा है, है ना, तो इसका भी आपको याद नहीं रखना, बस इतना याद रखना है कि साथी जो पोर्टल है इसमें कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड चैनल्स हैं जो आपको मिलेंगे, ठीक है, तो इसको हमें याद रखना है। अब देखो, अब यहां से आपको एक दो चीजें और मैं बता देता हूं जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
एक तो देखो पीएम ई विद्या है ना, तो पीएम ई विद्या है दोस्तों, ये क्या है, इसमें आपके ये भारत सरकार का क्या है, एक वेंचर है आपका, है ना। शिक्षा मंत्रालय का क्या है, एक इनिशिएटिव्स है आपका, ये शिक्षा मंत्रालय का क्या है, एक परियोजना है आपका, इनिशिएटिव है आपकी ये, और जिसके तहत क्या है आपका multi mode setup of remote learning platforms है। जैसे इंटरनेट पर आपको लेक्चर्स दिए जाएंगे, रेडियो पर, कम्युनिटी रेडियो पर, पॉडकास्ट पर एंड टीवी पर। तो बेसिकली ये वही है कि आपको ऑनलाइन एजुकेशन के लिए है आपका पीएम ई विद्या। ई का मतलब इलेक्ट्रॉनिक, विद्या का मतलब शिक्षा, तो इलेक्ट्रॉनिक एजुकेशन के लिए है आपका पीएम ई विद्या, जो कि किसके लिए है, स्कूल शिक्षा के लिए है, स्कूल शिक्षा के लिए है। तो इस चीज को हमें याद रखना है दोस्तों, है ना। और पीएम ई विद्या में दोस्तों अभी आपके लगभग 200 चैनल हैं। कितने चैनल हैं लोग, लगभग 200 चैनल। तो नाम तो याद अपन को करने नहीं है, तो इसकी टेंशन आपको लेनी नहीं है, ठीक है। उसके बाद में आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, ठीक है, प्रतियोगी जो परीक्षाएं हैं उनके लिए क्या है आपका, परीक्षाओं के लिए आपका क्या है, साथी पोर्टल है। कौन सा पोर्टल है, साथी पोर्टल। तो ये आपको याद रखना है। ये भी दोस्तों आपका क्या है, डीटीएच टीवी चैनल का ही ग्रुप है। अभी इसमें 40 है, है ना, और इनका अपडेशन है वो आपका अभी चल रहा है। तो इतनी चीजें आपको पता होनी चाहिए इसमें, ठीक है। नाउ अब हम बात करते हैं क्वेश्चंस के बारे में, लेकिन क्वेश्चंस पे जाने से पहले कुछ जितना हमने पढ़ा है उसका एक बार रिवीजन कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा है। तो आप मुझे सब लोग एक बार कमेंट करके बताओ कि अभी तक आपने स्वयं और swayamprabha में क्या-क्या पढ़ा है, जल्दी से देखो फटाफट से आप रिवाइज करते हैं कि हमने देखो स्वयं से स्टार्ट किया था। स्वयं की फुल फॉर्म एक बार सब लोग लिख के बता दीजिए जल्दी से, पूरा नाम। स्वयं की जो शुरुआत होती है दोस्तों ये 2017 में होती है, ठीक है। और किसके द्वारा, हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट जो प्रणब मुखर्जी जी थे, जो अभी इस दुनिया में नहीं है, उनके द्वारा इनका इनोग्रेशन है जो आपका किया गया था। और ये जो स्वयं है दोस्तों ये आपका मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ही ये आपका चलाया जा रहा है, ठीक है। और इसमें जो इसको बनाने में जो मदद की थी वो किस किस ने की थी, एक तो देखो यूजीसी, एआईसीटी, ठीक है, प्लस आपका माइक्रोसॉफ्ट।
ठीक है, तो इसको याद रख लेना आप सब लोग। इसमें आपको 9 से 12 तक के, ठीक है, 9 से 12 तक, 9 से पीजी तक के, नॉट 12 तक के, 9 से पीजी तक के जो कोर्सेस हैं जो आपको यहां से मिल जाएंगे, ठीक है। और इसका जो कोर्स प्रोवाइडर है वो कौन-कौन है, कोर्स प्रोवाइडर कौन-कौन है, जैसे आपकी एनसीईआरटी है, ठीक है, आईआईटीज हैं आपकी, ठीक है, इग्नू है आपका, ठीक है, और कौन है, सीईसी है आपका, एनपीटीईएल है, ठीक है, ये इसके क्या है, कोर्स प्रोवाइडर है। उसके बाद मैंने आपको क्या बताया, उसके बाद हमने बात की थी swayamprabha की, है ना, ठीक है, swayamprabha. तो swayamprabha क्या है, 40 डीटीएच चैनल का क्या है आपका एक ग्रुप है, 40 डीटीएच चैनल। और ये जो swayamprabha है दोस्तों, इसको बीसेक गांधीनगर से क्या किया जाता है, अपलिंक किया जाता है, ये हमने पढ़ा था। और इसका जो वेब पोर्टल है वो किसके द्वारा मेंटेन किया जाता है, वेब पोर्टल किसके द्वारा मेंटेन किया जाता है, इन्फ्लीबीनेट, ठीक है जी। साथ में दोस्तों चार क्वाड्रेंट हमने देखे, है ना, चतुष्तांक, और इसमें आपका पहला था वीडियो, दूसरा क्या था पीडीएफ, तीसरा हमने टेस्ट एंड क्विज, और चौथा था आपका डिस्कशन, ठीक है। अब ये जो स्वयं के जो कोर्सेज हैं दोस्तों, ये सबके लिए क्या थे आपके, फ्री है, फ्री कोर्सेज हैं आपके, ठीक है, मूक है ये आपके सबके, और वर्ल्ड का कोई भी स्टूडेंट इसको क्या कर सकता है, एसेस कर सकता है। इतनी बात हमने अभी तक कर ली है मोटी मोटी, है ना जी। अब मैं आपसे पूछता हूं कुछ क्वेश्चन जिसके आंसर आपको देने हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, फटाफट से। ये आपके पीवाईक्यू है, जितने भी अभी तक पीवाईक्यू पूछे गए हैं वो सब इसमें आपके आ जाएंगे। तो बताओ, The abbreviation MOOCs stand for Massive Open Online Courses. The abbreviation SWAYAM stand for Study Webs of Active Learning for Young Academic Minds. तो आप मुझे बताएंगे कि इसका सही आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर क्या होगा, सब लोग फटाफट से बताओ सब, करेक्ट आंसर क्या है आपका। ए बी सी डी है ना, ए बी सी डी, चार ऑप्शन आपके पास में है, बताना है कि क्या सही आंसर होगा।
देखो तो मोस्ट ऑफ द पीपल इसका आंसर कर रहे हैं सी, सी को लॉक कर दे। चलो वेरी नाइस। देखो मूक की फुल फॉर्म क्या है? मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेस, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन दिक्कत कहां पे है? यहां पे है। Study webs of active learning for young academic minds नहीं आएगा, एकेडमिक माइंड की जगह क्या आएगा? एस्पायरिंग है आपका, ठीक है। तो दूसरा वाला आपका गलत, तो आंसर क्या होगा आपका? C. C is the correct answer. Perfect, चले आगे। Next, the satellite use for transmission and telecast of Swayam Prabha is called EduSat satellite, GSAT 15, GSAT 3 और SP Edu 15 सैटेलाइट। बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? The satellite use for the transmission and telecast of Swayam Prabha is EduSat satellite, GSAT 15 satellite, GSAT 3 satellite, SP Edu 15 satellite. कौन सी सैटेलाइट के थ्रू? सैटेलाइट का नाम बताओ। तो सैटेलाइट आप सबको पता है जी सेट 15 सैटेलाइट। कौन सी सैटेलाइट? जी सेट 15 सैटेलाइट के थ्रू इन चैनल्स को क्या किया जाता है? टेलीकास्ट किया जाता है दोस्तों। Next, Swayam Prabha platform was developed by MHRD, Google, Microsoft, IT Delhi और अडोब। किस किस के द्वारा डेवलप किया गया है दोस्तों? स्वयं प्लेटफॉर्म जो है वो किसके द्वारा डेवलप किया गया है आपका? स्वयं प्लेटफॉर्म वाज डेवलप्ड बाय, किसके द्वारा डेवलप किया गया है? फटाफट से बताइए आंसर क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। स्वयं जो प्लेटफॉर्म है वो किसके द्वारा डेवलप किया गया है आपका? तो the very correct answer is, इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है आपका बी, ठीक है। एमएचआरडी यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और माइक्रोसॉफ्ट प्लस आपका एआईसीटी, इनके द्वारा आपका स्वयं प्लेटफॉर्म है जिसको डेवलप किया गया है। क्लियर है? इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है किसी को। नाउ बताइए, Which of the following model is used for development of e-content for MOOCs on SWAYAM? 4 quadrant, 2 quadrant, flipped classroom या Bloom's taxonomy? किस मॉडल पर जो स्वयं है इसका जो कंटेंट है वो आपका डेवलप किया गया है? Which of the following model is used for development of e-content for MOOCs on SWAYAM? बताइए दीजिए।
करेक्ट आंसर बताइए सब लोग। चीजें याद हो रही है आप सबको? ऐसा तो नहीं है कि चीजें याद नहीं हो रही हैं, क्योंकि चीजें याद होनी चाहिए, क्योंकि अब बहुत कम टाइम बचा है। अब अपने पास ऐसा टाइम नहीं है कि आप इसको दोबारा से पढ़ने के लिए बैठो, क्लास में याद करनी है चीज। तो चार क्वाड्रेंट, चार क्वाड्रेंट कौन कौन से हैं फटाफट से बता दो एक बार। वीडियो, ठीक है, पीडीएफ, क्विज एंड टेस्ट, और चौथा है आपका डिस्कशन। ठीक है जी, फोर्थ क्वाड्रेंट, सिंपल। नेक्स्ट, ये हमने कर ही लिया है दोस्तों, तो अब आपको पता ही होगा इसका आंसर क्या है। बताओ जल्दी से, फटाफट से आंसर बताओ, इसका करेक्ट आंसर क्या है। देखो चैनल नंबर वन वागीश है ना, हमने किया है। चैनल नंबर टू कौन सा है आपका? संस्कृति। और चैनल नंबर थ्री कौन सा है आपका? प्रबोध। और चैनल नंबर फोर कौन, चैनल नंबर फोर डी का सारस्वत। तो आंसर क्या होगा आपका? Three, three is the correct answer. ठीक है एवरीवन, ये भी क्लियर है सबको? चलो, है ना। तो चैनल नंबर वन वागी, चैनल नंबर वन क्या है आपका? वागीश, ठीक है, है ना। चैनल नंबर टू क्या है आपका? संस्कृति। चैनल नंबर थ्री क्या है आपका? प्रबोध। और चैनल नंबर फोर है आपका सारस्वत। और चैनल नंबर फोर्टी कौन सा है? चैनल नंबर फोर्टी बताओ जल्दी से, चालीसवां चैनल नंबर कौन सा है? चालीसवां चैनल नंबर कौन सा है एक बार बताएंगे आप सब लोग। तो चालीसवां जो चैनल है दोस्तों वो कौन सा है आपका? व्यास। व्यास, जो कि किसका है? यूजीसी का है आपका, है ना। सिंपल है, व्यास है ना, याद है हम सबको, कोई दिक्कत नहीं होगी। बताओ जी, अब थोड़ा सिंपल वाले क्वेश्चन करते हैं जिसमें सिंपल दिखते हैं लेकिन फिर भी हम थोड़ा सा मात खाते हैं ऐसे क्वेश्चन में। आपको बताना है कि इसमें से ई लर्निंग प्लेटफॉर्म कौन से हैं? स्वयं परख, swayamprabha, दीक्षा या मुख। बताओ क्या होगा इसका सही answer? Which of the following are e learning platform? इनमें से ई लर्निंग प्लेटफॉर्म कौन कौन से हैं? तो बता दीजिए भाई क्या होगा इसका सही आंसर, करेक्ट आंसर।
तो देखिए सही आंसर जो है इसका वो काफी लोग अभी कंफ्यूज करेंगे, मुझे पता था बहुत लोग कंफ्यूज करेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है आपका बी, है ना, B is the correct answer दोस्तों, है ना। देखो इसमें से कौन कौन से हैं आपके, स्वयं ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है आपका, swayamprabha ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है आपका, और आपका दीक्षा, ठीक है। तो A C N D, A C N D, Parakh and MOOC है जो इस ऑप्शन में नहीं आएगा। एक तो दीक्षा है आपका, है ना, swayamprabha भी है आपका, और आपका स्वयं है। परख तो है दोस्तों, ये आपका असेसमेंट सेंटर है, क्या है, असेसमेंट सेंटर है आपका, जिसका जिक्र एनईपी 2020 में किया गया था, ये हमने देख लिया था पहले, ठीक है एवरीवन। चले आगे, ठीक है जी। तो इसको याद रखना है आपका, ये हमने देख ही लिया है सारा का सारा, है ना। तो एक तो देखो दीक्षा है, swayamprabha है आपका, स्वयं है, है ना, ये आपके क्या है, ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म्स है दोस्तों, है ना। चलिए, हाँ अच्छा देखो दीक्षा है, इसको भी हम करेंगे, वैसे तो जितने भी हमारी सरकारी योजनाएं हैं उनको हम अलग से करेंगे, तो दीक्षा मैं आपको वहां पे बताऊंगा। फिर भी आपको थोड़ा सा याद रखना है कि दीक्षा दोस्तों एक प्लेटफॉर्म है जहां पे टीचर्स, स्टूडेंट एंड पेरेंट्स, है ना, इन सबको क्या मिल सकता है, ई लर्निंग मटेरियल है जो यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है, according to the school curriculum. तो A C and D is the correct answer. ये थोड़ा सा आ, इससे हटके है लेकिन फिर भी मिलता जुलता है, क्योंकि यहां पर आपसे पूछा गया है नेशनल मूक्स कोऑर्डिनेटर। तो एक चीज तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि सर नेशनल मूक्स कोऑर्डिनेटर कौन कौन से होते हैं। देखो मूक है लेकिन उस ऑप्शन में जो हमें बेस्ट आंसर है वो है आपका बी। ये है आपका मूक्स कोऑर्डिनेटर और ये है उनके programme. University Grant Commission, Consortium for Educational Communication, National Institute of Open Schooling, N I T T T R यानी National Institute of Technical Teachers Training and Research. तो इनके क्या क्या प्रोग्राम होते हैं ये आपको बताना है, जल्दी फटाफट से बताओ सब लोग, करेक्ट आंसर क्या होगा।
तो आ, देखिए जी, the very correct answer is, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? देखिए यहां पे आप देखेंगे तो <clears throat> देखो यूजीसी है दोस्तों, ये है आपका non technology post graduate degree programme, consortium for educational communication यानी जो सीईसी है आपका, है ना, इसका काम क्या है? Non technology graduate degree programme, ठीक है, क्लियर एवरीवन, है ना। और नियोस का है national institute of open schooling यानी out of school children education programme nine to twelfth, और एनआईटीटीआर है टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम, ठीक है। तो अब इसको थोड़ा सा देखो यहाँ पे आप सब लोग, है ना, देखो ये है आपका टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम हो गया, नियोस है आउट ऑफ स्कूल हो गया, यूनिवर्सिटी है आपका दोस्तों, और कंसोर्टियम फॉर एजुकेशन ये आपका थ्री से, ठीक है जी। तो answer is B, B is the correct answer. Screenshot ले लो इनका, रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करेंगे। इनकी फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जा सकती है कई बार, national institute of technical teachers training and research. Next, in the context of MOOCs in higher education in India, which of the following are correct? बताइए। तो ये है आपका ए ऑप्शन, ठीक है, B C T N E. आप सब एक बार इंग्लिश में पढ़ो फिर हम हिंदी में चलेंगे। बताओ। They are learner centric, they can be delivered only through Swayam portal, they can benefit large number of learners, है ना, they can be accessed anytime, anywhere and any number of times. All MOOCs are for earning credits. ठीक है जी, चलो हिंदी में पढ़ लो फटाफट से, फिर आंसर दे देना हिंदी मीडियम वाले। तो आंसर जो है इसका करेक्ट आंसर जो है दोस्तों वो क्या है आपका ए, मतलब कि देखो एक तो दे आर लर्नर सेंट्रिक, ये सही है आपका। एक आपका है They can be they can benefit large number of learners, ये सही है आपका, ठीक है। एक है दोस्तों आपका they can be access any time anywhere and any number of times, ये भी बिल्कुल सही है आपका, और ठीक है ये है। तो आपके A C and D is the correct answer. अब आपने क्या आंसर किया है वो मुझे नहीं पता, लेकिन मोस्ट ऑफ द पीपल का ये आंसर गलत है, मोस्ट ऑफ द पीपल का ये आंसर गलत है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा आपका, डी होगा। अब इसको समझो, है ना, ऐसा क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। देखो पहला क्या है कि वे शिक्षार्थी केंद्रित होते हैं, स्टूडेंट सेंट्रिक होते हैं, बिल्कुल सही है भाई, हम अपनी मर्जी से कभी भी कोर्सेज को देख सकते हैं, ठीक है। दूसरा है आपका कि इन्हें केवल स्वयं पोर्टल के माध्यम से ही विस्तारित किया जा सकता है, ठीक है। तो ये आप सही होगा या गलत होगा बताओ, ठीक है, ये सही नहीं होगा। फिर आपका क्या है, ये बड़ी संख्या में शिक्षार्थियों को लाभान्वित कर सकते हैं, भाई एक साथ बहुत सारे स्टूडेंट देख सकते हैं, तो ठीक है। इन्हें कभी भी कहीं भी और कितनी भी बार देखा जा सकता है, सही है। सभी देखो स्ट्रेस वर्ड याद रखिए, सभी मूक, सभी जो मूक्स होते हैं उनसे क्रेडिट नहीं मिलते हैं। स्वयं जो है दोस्तों इससे क्रेडिट आपके मिलते हैं, स्वयं जो है इससे आपको क्या मिलते हैं, क्रेडिट मिलते हैं, ये जरूर याद रखना। कल हमने एबीसी बैंक की बात की थी, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट, और उसमें हमने बात की थी स्वयं के क्रेडिट की, है ना, तो ये चीज आपको याद रखनी है। चलो इसका आंसर कीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आपका। According to UGC credit framework for online learning courses through SWAYAM 2021, up to what percentage of total course credit in a particular program in a semester can be offered through online courses? 25, 40, 50 या 45? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा सवाल है, ऐसे सवाल आपसे पूछे जाएंगे। ए, बी, सी और डी, सही आंसर बताना आपको। तो कितना परसेंट है, कितना परसेंट है आपका, इसका जो परसेंटेज है वो है आपका 40% दोस्तों, ठीक है। तो इसको भी जरूर याद रखना, 40% है ना। तो according to UGC credit framework for online courses through SWAYAM, 40% तक टोटल कोर्स क्रेडिट एक प्रोग्राम या एक सेमेस्टर में आप क्या कर सकते हैं, दे सकते हैं, 40% तक, है ना, ऑनलाइन कोर्सेज के थ्रू। तो 40% बिल्कुल सही आंसर होगा इसका।
अब देखो एक सवाल है जो आपको शायद दिख नहीं रहा होगा, अगर दिख रहा है तो एक बार मुझे बताओ, है ना, नहीं दिख रहा तो भी देखने की कोशिश करना क्योंकि सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बताता हूं इसमें क्या पूछा गया है कि swayamprabha के लिए, मैं आपको लिख के बता देता हूं क्योंकि जल्दी जल्दी में था तो इसको टाइप नहीं कर पाया मैं। swayamprabha है, उससे रिगार्डिंग आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताने हैं, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है swayamprabha के लिए। तो पहला स्टेटमेंट क्या है आपका, they are MOOCs and certified for credit consideration by universities, पहला। दूसरा, they are educational programs under direct to home, ठीक है, one has to pay to subscribe the program. तीसरा है they are focused to course content from ninth to first standard to twelfth standard, है ना। तो आप बताइए कि सही आंसर क्या होगा इसका। इसका सही आंसर तो देखो दिखा हुआ है कि बी है। मुद्दा ये नहीं कि सही हमें आंसर तो दिख रहा है, लेकिन इस क्वेश्चन को समझना आप। यहां पे देखो कितना घुमाया गया है इसको कि they are MOOCs and certified for credit consideration by university. नहीं भाई, ये swayamprabha के बारे में क्वेश्चन है, ये स्वयं का सवाल नहीं है। अगर यहाँ पे स्वयं होता तो मेरा पहला वाला ठीक होता, ये swayamprabha के लिए पूछा गया है। तो swayamprabha तो क्या है, डीटीएच चैनल का ग्रुप है आपका। ये क्या है, डीटीएच चैनल का ग्रुप है और इनके लिए आपको क्रेडिट नहीं मिलते हैं, स्वयं के लिए क्रेडिट मिलते हैं, ठीक है। एजुकेशनल प्रोग्राम है, डीटीएच के थ्रू चलते हैं, इसके लिए कोई फी नहीं पे करनी पड़ती, ये बिल्कुल आपके फ्री हैं और कोर्सेज आपको नौ से लेके पीजी तक के मिलते हैं। आया समझ में? तो बी क्यों होगा सही, ठीक है, आया समझ में? हाँ, तो ये चीज आपको याद रखनी है। तो बस खत्म, swayamprabha का काम खल्लास, है ना, बस इतना ही करना है हमें। अब देखो swayamprabha भी हो गया। नेक्स्ट जो आपका लेक्चर होगा दोस्तों, उसमें हम करेंगे जितनी भी सरकारी योजनाएं हैं जो एजुकेशन से रिलेटेड हैं, है ना, योजनाएं हैं उनको करेंगे, प्लस डिजिटल इनिशिएटिव्स को करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे जितनी भी सरकारी योजनाएं हैं और डिजिटल इनिशिएटिव्स को करेंगे। आज के लिए इतना ही। अब सब लोग मुझे क्लास के बाद में क्या करेंगे, आपका गृह कार्य लिख लो, ठीक है, होमवर्क लिखो फटाफट से। गृह कार्य है आपका, अपनी अपनी डायरी में लिख लीजिए। एक तो सब लोग अपना रिव्यू दीजिएगा, कमेंट एंड रिव्यू। कोई भी टॉपिक में प्रॉब्लम हो अभी तो लास्ट का टाइम है, मैं आपको करवा दूंगा। कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे बता दीजिएगा सब लोग, ठीक है। साथ में दोस्तों आप सब लोग जो भी आपने सीखा उसकी समरी एक बार मुझे बता देना कि सर हमने ये सीखा, ठीक है। कमेंट एंड रिव्यू आप दे देना।
बाकी तो थैंक यू सो मच, है ना, एज यूजुअल, है ना। चैनल को सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, लाइक एंड शेयर आप कर ही देंगे, आपका ही चैनल है। और बाकी एक तारीख से हम मॉक टेस्ट है उनको शुरू करेंगे, ऑल टेन यूनिट के मॉक टेस्ट। तीस तक हम अपना सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे, तीस के बाद में एक से आपके मॉक टेस्ट है वो आपके शुरू हो जाएंगे। चलो जी, bye bye, take care and keep smiling, keep learning.